नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
इस वीडियो में हम बात करेंगे चाल किसे कहते हैं। तो यदि मैं कहूँ कि किसी कार की चाल आपको दी गई है कितनी, 10 मीटर प्रति सेकंड, तो इस बात से आप क्या समझते हैं? यदि आपको पता है चाल क्या होती है तो आप इससे कुछ तो समझते होंगे। तो मेरा क्वेश्चन आपसे यह है कि आप इससे क्या समझते हैं? इसका मतलब यही तो होता है कि कार ने एक सेकंड में 10 मीटर की दूरी तय की है, यही होता है ना इसका मतलब। तो यहाँ पर मैंने इस बात को लिख भी दिया है। तो आपसे यदि मैं पूछूँ कि चाल का फॉर्मूला क्या है तो आप क्या कहेंगे? इसका फॉर्मूला क्या है? दूरी, ठीक है, अपॉन क्या आएगा यहाँ पर? समय। तो ये हो गया चाल का फॉर्मूला। अगर मैं आपको कहूँ कि चाल का मात्रक क्या होगा तो क्या आप मुझे बता सकते हैं इसका मात्रक क्या होगा? देखिए ऊपर दूरी है तो ऊपर तो दूरी का ही यूनिट आना चाहिए, तो क्या हो जाएगा ये, यहाँ पर जो दिया गया है यही इसका मात्रक है, यानी कि मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। अब यदि आपसे पूछा जाए कि चाल की विमा क्या हो जाएगी तो क्या आप ये बता सकते हैं? देखिए यहाँ पर ऊपर क्या है, मीटर, यानी कि ये क्या दर्शा रहा है, दूरी को। और दूरी के लिए हम क्या लिखते हैं? बिल्कुल सही, दूरी के लिए हम लिखते हैं एल अपॉन नीचे सेकंड दिया गया है, यानी कि ये समय को दर्शाता है, जिसके लिए हम टी लिखते हैं, यानी कि टाइम। तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा एल, हम इस टी को भी ऊपर ले आते हैं तो ये हो जाएगा टी की पावर माइनस वन। तो ये क्या आ गया, चाल की विमा आ गई और ये है चाल का मात्रक। तो ये सब तो आप पहले से ही चाल के बारे में जानते होंगे, परंतु अब हम बात करेंगे कि वास्तविक में चाल क्या होती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम लेंगे एक उदाहरण। तो क्या आपने दिल्ली के बारे में सुना है? बिल्कुल सुना होगा, क्योंकि यह हमारे देश की क्या है, राजधानी है। बिल्कुल सही। क्या आपने देहरादून को देखा है? नहीं देखा तो कोई बात नहीं, आप इसे अब देख लीजिए। तो ये क्या है, ये हम हमारे पास देहरादून और दिल्ली है और इनके बीच की दूरी कितनी दी गई है, 280 किलोमीटर। अब यहाँ पर देखिए सड़क की हालत क्या है, क्या आपको दिख रही है? ये सड़क है, इसकी हालत कैसी है। अब यदि एक कार देहरादून से दिल्ली की तरफ चलती है, ठीक, तो ऐसी सड़क से होकर जाने में इसे कितना समय लग रहा है? मान लीजिए इसे लग रहा है सात घंटों का समय, जिसे हम क्या लिख सकते हैं, सेवन आवर। ठीक है। अब मान लीजिए कि सड़क की हालत अगर बदल जाए, यानी कि अगर इसकी हालत बदलकर कुछ ऐसी हो जाती है, तो क्या अब आप मुझे बता सकते हैं कि अब इसे देहरादून से दिल्ली पहुंचने में कितना समय लगेगा? अगर आप इसे एग्जैक्टली नहीं बता सकते तो आप इसे यहीं से बता दीजिए कि सात घंटे से ज्यादा का समय लगेगा या फिर सात घंटों से कम का समय लगेगा। क्या आएगा उत्तर? बिल्कुल सही, तो इस पर इसे सात घंटे से कम का समय लगेगा। और अगर मैं आपसे पूछूं कि ऐसा हुआ क्यों, तो इसका उत्तर क्या होगा, क्योंकि अब कार की स्पीड पहले से ज्यादा हो जाएगी, यानी कि इसकी जो चाल है वो पहले से ज्यादा हो जाएगी। अब अगर मैं आपको पूछूं कि जब इस कार ने 280 किलोमीटर को सात घंटों में तय किया था, तब इसकी चाल कितनी होगी? यहाँ पर क्या आ जाएगा, 280 अपॉन सात, यानी कि 40 किलोमीटर प्रति घंटा। अब मेरा प्रश्न आपसे यह है कि क्या ऐसा है कि जब ये कार देहरादून से दिल्ली की तरफ जा रही थी तो ये लगातार 40 की स्पीड यानी 40 के चाल से ही जा रही थी? क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं है ना, जरूरी तो नहीं है। ऐसा भी तो हो सकता है कि ये क्या पता कभी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रही हो, फिर कुछ समय बाद अगर ट्रैफिक आ जाए या कुछ गड्ढे आ जाएं तो फिर ये अपनी स्पीड कम करके 20 किलोमीटर प्रति घंटा कर ले। अब जैसे ही ट्रैफिक जाम हटे, इसने अपनी स्पीड को बढ़ाकर 30 किलोमीटर प्रति घंटा कर दिया, और जैसे ही हाईवे थोड़ा और साफ हुआ तो इसने स्पीड को बढ़ाकर 50 किलोमीटर प्रति घंटा कर दिया। लेकिन तब भी जब हम पूरे चाल की बात करेंगे तो 40 किलोमीटर ही तो आएगी, यानी कि जिस चाल की यहाँ पर बात की गई है, ध्यान दीजिएगा इसे, ये असल में चाल नहीं है, ये क्या है? ये औसतन चाल है जिसे कि एवरेज स्पीड भी कहते हैं। और इसका क्या फॉर्मूला हो जाएगा? इसका फॉर्मूला होता है कुल दूरी, क्योंकि 280 किलोमीटर क्या थी? देहरादून से दिल्ली की क्या थी? दूरी थी। और नीचे आता है कुल समय, ठीक है। तो जो भी हम कभी चाल बताते हैं कि वो इतनी चाल से आया, वो हम क्या बता रहे होते हैं? उस चीज की औसतन चाल बता रहे होते हैं। क्योंकि ऐसा तो नहीं होता कि वो कार पूरे 280 किलोमीटर तक एक ही स्पीड से चलती जाएगी। कभी उसे स्पीड कम भी करनी पड़ सकती है, कभी ज्यादा भी करनी पड़ सकती है। ये तो डिपेंड करता है कि उसका रास्ता खाली है या जाम से भरा हुआ है, रास्ते में गड्ढे हैं, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। क्या पता वो यहाँ पर बीच में खाना वाना खाने के लिए रुके भी, है ना, तो हो सकता है ना कहीं पे इसकी स्पीड जीरो भी तो हो सकती है। तो इसका मतलब जो हम ये स्पीड बताते हैं, ये चाल जो होती है, ये औसतन चाल होती है। ये इतनी बात समझ में आई? अब ये कुल दूरी अपॉन कुल समय को हम एक और तरीके से लिखते हैं, वो क्या है यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर आएगा कुल दूरी यानी कि डेल्टा एस, ठीक है। इसको हम ये भी कह सकते हैं कि S two minus S one, ठीक है, यानी कि final position minus initial position upon del T, यानी कि T two minus T one, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको बस एक्स्ट्रा ही बता दिया है, ये वाला आपको सिर्फ इतना ही याद रखना है। तो औसतन चाल का फॉर्मूला क्या होता है? Del S upon del T. इसका मतलब होता है कि कुल दूरी, यानी कि जो फाइनल पोजीशन है, जिसे हम कहते हैं अंतिम बिंदु, ठीक है, तो अंतिम बिंदु माइनस प्रारंभिक बिंदु, ये क्या आ जाएगा? अंतिम समय माइनस प्रारंभिक समय। तो ये क्या फॉर्मूला आ गया यहाँ पर? ये आ गया औसतन चाल का फॉर्मूला। तो ये बात आपको ध्यान रहेगी, इतना ठीक है। चलिए अब हम कंडीशन बदल लेते हैं। मान लेते हैं कि देहरादून से जो इंसान कार में चला था वो आपका दोस्त है। अब यदि आपका दोस्त देहरादून से दिल्ली के लिए निकला 10 बजे सुबह के, ठीक है, अब जब वो दिल्ली पहुँच चुका था तो उसने आपको कॉल किया कि भाई मैं सही सलामत दिल्ली पहुँच गया हूँ। अब उस समय आप भौतिकी पढ़ रहे थे, तो आपने सोचा क्यों ना इससे चाल पूछी जाए। कौन सी चाल? स्पीड वाली चाल, ठीक है, वो नहीं जो आप सोच रहे हैं। तो देखिए आपने उससे कहा कि जब तुम देहरादून से निकले थे तो दो घंटे बाद, अब आप मुझे ये बताइए कि दो घंटे बाद कितना बज रहा होगा?
तो यदि वो दस बजे निकला है सुबह के और दो घंटे बाद की मैंने बात की है तो दिन के बारह बज रहे होंगे, है ना? तो आपने उसे कहा कि जब आप देहरादून से निकले और दो घंटे हो चुके थे और दो घंटे एक मिनट पर तुमने कितनी दूरी तय की थी। अब आपने ऐसा क्यों पूछा था? क्योंकि यहाँ पर आप चाल निकालना चाह रहे थे, ठीक है? तो उसने आपको क्या बताया? उसने कहा कि जब 12 बज चुके थे और 12 बज के एक मिनट, क्योंकि दो घंटे एक मिनट में कितना बजेगा? 12 बज के एक मिनट बज जाएगा। तो उसने आपको बताया कि इतने समय में उसने कुल एक किलोमीटर की दूरी को तय किया है। अब आप उसकी चाल निकालना चाह रहे हैं तो क्या आएगा यहाँ पर? दूरी, यानी कि एक किलोमीटर अपॉन समय। समय कितना आएगा यहाँ पर? एक मिनट, यानी कि एक अपॉन साठ, ये आर हो गया, यानी कि यहाँ पर आपको इसकी चाल साठ किलोमीटर प्रति घंटा मिल गई। अब आपने उससे पूछा कि जब समय दो घंटे हो चुके थे, ठीक है, और दो घंटे एक सेकंड पर तुमने कितनी दूरी तय करी? तो उसने बताया कि एक सेकंड में उसने 20 मीटर की दूरी को तय किया है। तो चाल यहाँ पर क्या आ जाएगी? अब यहाँ पर देखिए 20 मीटर दिया गया है, लेकिन हमें यहाँ पर किलोमीटर लिखना है, तो हम लिखेंगे 20 गुणा 10 की पावर माइनस तीन अपॉन, ये किलोमीटर हो गया अब, ठीक है, अपॉन यहाँ पर सेकंड है तो इसे मिनट में कैसे करेंगे? वन अपॉन सिक्सटी, ये मिनट हो गया, लेकिन हमें तो यहाँ पर घंटे चाहिए, तो हम इसे एक और बार सिक्सटी से क्या करेंगे? गुणा कर देंगे। तो ये आप जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो आपको उसकी क्या मिल गई? यहाँ पर चाल मिल गई। अब इसी तरीके से आप इस समय को घटाते जाएँगे, यानी कि अब आप कहेंगे कि जब समय दो घंटे हो चुके थे और दो घंटे से 0.1 सेकंड में तुमने कितनी चाल चली थी, यानी कितनी दूरी तय करी थी, उससे आप चाल निकाल लेंगे। ऐसे ही आप यदि चाहें तो आप t equals to two R, ठीक है, इसे क्या कर देंगे? अब आप यहाँ पर सेकंड को घटाते जाएँगे तो यहाँ पर आ जाएगा दो घंटे जीरो पॉइंट, यदि आप बहुत ज्यादा इसे घटाना चाहते हैं तो ये क्या हो जाएगा? Zero point zero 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 one second. तो अब आप ये बताइए कि पहली बात, क्या इतने सेकंड में स्पीड या चाल को बदलना पॉसिबल है? आप बताइए एक सेकंड कितना होता है? एक जितने एक चुटकी की वो होता है समय, तो zero point zero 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 one second तो बहुत ही कम हो गया। यानी कि जितनी यहाँ पर चाल आई है 72 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, तो इतना ही कुछ यहाँ पर भी होगा। तो आप कर क्या रहे हैं, जैसे जैसे आप समय के अंतराल को घटा रहे हैं वैसे वैसे आप बता पा रहे हैं या अनुमान लगा पा रहे हैं कि उसकी जो चाल है वो कितनी रही होगी। कितनी रही होगी? सत्तर से बहत्तर के बीच में रही होगी या ज़्यादा से ज़्यादा पिचहत्तर के बीच? उससे ज़्यादा तो नहीं रहा होगा, है ना? तो जैसे जैसे आपने यहाँ पर समय के अंतराल को घटाया है, वैसे वैसे आप स्पीड की एक्यूरेसी पर पहुँच रहे हैं। क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? तो अब हम समझेंगे यहाँ पर एक और टर्म जिसका नाम है तात्क्षणिक चाल। कौन सी चाल? तात्क्षणिक चाल। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ। तो तात्क्षणिक चाल क्या होगी? जब हम किसी खास समय में औसतन चाल निकाल रहे होंगे तो उसी को कहा जाता है तात्क्षणिक चाल, यानी कि इंस्टेंटेनियस स्पीड। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है औसतन चाल खास समय के लिए। अभी खास समय क्या है? जब हम समय के अंतराल को कितना घटा देंगे, अब यहाँ पर देखिए हम कितना घटा रहे हैं कि हम उसे ज़ीरो के समीप लेकर जा रहे हैं, यानी कि जो समय अंतराल है वो ज़ीरो की तरफ़ अग्रसर हो रहा है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? औसतन चाल जब, मैंने क्या कहा, जब हम समय के अंतराल को कितना कर देंगे? ज़ीरो के लगभग बराबर कर देंगे। इसका क्या मतलब हो जाएगा? जब डेल्टा टी ज़ीरो की तरफ़ अग्रसर होगा, उस बात को हम इस तरीके से लिखते हैं। समझ में आया? यानी कि डेल्टा टी ज़ीरो की तरफ़ अग्रसर है और यहाँ पर क्या आ जाएगा? यहाँ पर आ जाएगा औसतन चाल। अब क्या आप मुझे बता सकते हैं कि औसतन चाल का क्या फॉर्मूला होता है? क्या सूत्र होता है इसका? हमने अभी पढ़ा था, याद है आपको? ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये? ये हो जाता है delta S upon delta T, ठीक है? और यहाँ पर हम लिखते हैं, इस बात को ऐसे लिखेंगे लिमिट, ठीक है? तो इस बात से क्या पता चला, जो ये तात्क्षणिक चाल है तो हमें क्या मिल गया, इसका फॉर्मूला यहाँ पर मिल गया जो कि ये है, ठीक है? तो ये बात समझ में आ गई, जो तात्क्षणिक चाल होता है असल में वो औसतन चाल ही है, परंतु किसी किसके लिए, खास समय के लिए है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और वो खास समय क्या होता है, वो कोई भी समय हो सकता है जिसमें आप समय के अंतराल को ज़ीरो की तरफ़ अग्रसर करते हैं, यानी कि वो इतना छोटा अंतराल है कि वो ज़ीरो के थोड़ा सा ही आसपास है। तो अब मैं ये आशा करती हूँ कि आपको ये समझ में आ चुका होगा कि तात्क्षणिक चाल और औसतन चाल क्या होती है।